लेस is more, ये architecture में बहुत ही फेमस फिलोसफी है बिल्डिंग्स को लेकर, और इसे दिया था architect Mies van der Rohe ने। तो आज हम हमारी सीरीज़ Philosophy of Architects में इसी architect के बारे में बात करेंगे, Mies van der Rohe के बारे में। तो हेलो एंड welcome, मेरा नाम है जगमोहन सिंह और आज हम बात करेंगे Mies van der Rohe के बारे में। तो इन्होंने एक बहुत ही बहुत फेमस फिलोसफी या कह सकते हैं बहुत फेमस प्रिंसिपल दिया था अपने टाइम में, that is less is more. तो ये architect हैं Mies van der Rohe. I hope बहुत लोगों को पता होगा इनके बारे में। ये one of the most famous architect है ट्वेंटी सेंचुरी के टाइम पर। इनकी बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग्स हैं जो हमने पढ़ी हैं और आज भी काफ़ी पॉपुलर है। बहुत सारे ऐसे यंग architect उस बिल्डिंग को भी देखकर इंस्पिरेशन लेते हैं। तो लुइस वैन डर रोहे 1886 से 1969 के बीच में he was an German born architect. तो इन्होंने अपनी करियर का initial phase one of the मतलब फर्स्ट हाफ फेज जो था वो germany या यूरोपियन कंट्रीज़ में इन्होंने स्पेंड किया था। लेटर ऑन वो अमेरिकन अमेरिकन साइड में जाके उन्होंने वहाँ पे बहुत सारे वर्क किए। तो he was a German born architect and he was a educator also. तो ये भी टीचर हैं और इनको काउंट किया जाता है one of the greatest architect in the twentieth century. और इनका जो मेन वर्क था, अगर हम इनको ओवरऑल अगर बात करें तो ही एम्फेसाइज ओपन स्पेस। तो ये ज़्यादा अपना फोकस रखते थे, ज़्यादा एम्फेसाइज करते थे ओपन स्पेस को, और ये यूज़ किया करते थे उस टाइम पर इंडस्ट्रियल मटेरियल्स को, जैसे कि स्टील, ग्लास, कंक्रीट। ये one of the modern concrete या सॉरी सॉरी modern मटेरियल्स में इनको काउंट करते हैं या इंडस्ट्रियल मटेरियल में इनको कहा जाता है। तो ये मटेरियल्स को यूज़ की, किया करते थे अपनी कंस्ट्रक्शन में, और इन्हीं सारी चीज़ों की वजह से ये कहलाए जाते थे was the successful modern architect. ठीक है, तो इन्होंने one of the modern architect के जो चार पांच हमने modern आर्किटेक्ट्स देखे हैं तो उनमें से इनका भी नाम आता है वैन डर रोहे का। ठीक है, स्टार्टिंग में इनकी कुछ बायोग्राफी के बारे में जानेंगे। तो आखेन में, आखेन वन ऑफ द germany का एक सिटी है, तो वहाँ पे ये बॉर्न हुए थे। तो उन्होंने अपना जो फर्स्ट हाफ था करियर का, एज I said, इन्होंने अपना नेटिव कंट्री में ही इन्होंने स्पेंड किया था और इनको काफ़ी यंग एज में एक प्रोजेक्ट मिला था। तो इनका 20 ईयर की एज में ही इनको एक फर्स्ट इंडिपेंडेंट कमीशन मिला था एक रेकेल हाउस का। तो बहुत कम एज में इनको एक इंडिपेंडेंट एक अपना प्रोजेक्ट मिल चुका था। तो इन्होंने 20 ईयर ओल्ड मतलब 20 ईयर की एज से ही काम करना स्टार्ट कर दिया था। इनके जो फादर थे वो एक स्टोन कार्विंग की शॉप चलाते थे, तो इन्होंने अपनी जॉब वहाँ से स्टार्ट करी और उसके बाद ये अपने एरियाज़ के कई लोकल जो डिज़ाइन फर्म्स होती हैं वहाँ पे इन्होंने जॉब करी। और उसके बाद ये berlin germany की कैपिटल में वहाँ पे मूव कर लिए।
और वहाँ पर इन्होंने एक इंटीरियर डिज़ाइन ऑफिस ज्वाइन किया बर्नो पॉल का। तो यहाँ पे इन्होंने एक बहुत फेमस प्रोजेक्ट वर्क या बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट वर्क पर इनका आ, साथ दिया बर्नो पॉल का, that was the embassy of German empire. ठीक है, तो जर्मन एम्पायर जो कि सेंट पीटर्सबर्ग में है, तो उन्होंने उनके, उनके अंडर में काम करते हुए वहाँ पे इस प्रोजेक्ट में काम किया था। ठीक है, और ये 1908 से लेकर 1912 के बीच में बर्नो पॉल के साथ काम किए थे। इसके बाद इनकी जो थ्योरीज हैं वो जो germany में उस टाइम पे जो उस टाइम पर जो भी थ्योरी चल रही थी architecture को लेकर या डिज़ाइन थ्योरीज थी, तो उन्होंने और जो भी वहाँ का एक प्रोग्रेसिव जर्मन कल्चर था, तो इन्हें वहाँ पर एक एक्सपोजर मिला, उस चीज़ का एक एक्सपोजर मिला जब वो berlin वहाँ पे शिफ्ट हुए। जैसे तो सिटी में क्या चल रहा है, तो वहाँ से वो चीज़ें उन्होंने इंस्पायर करी, वहाँ से वो चीज़ें उन्होंने ग्रैब करी और उन्होंने अब walter gropius और ली कॉर्ब्यूजियर के साथ भी काम किया। तो हम उनका वर्क देखते हैं bauhaus school of architecture में, तो उनके साथ मिलके इन्होंने काम किया। तो ये one of the most famous work था walter gropius और vanderrohe का। तो he was the one of the pioneer architect of modern architecture. तो along with the Le Corbusier, Walter Gropius and F L Wright. Van der Rohe was also a modern architect. तो इनको ये बेसिकली ये चार ऐसे मेजर architect हैं जिनको हम modern architect, modern architecture के एक बहुत फेमस architect में कंसीडर करते हैं। ठीक है, Le Corbusier, Walter Gropius, F L Wright and van der Rohe. Van der Rohe बहुत फेमस हो चुके थे, मतलब बहुत जल्दी ही फेमस हो गए, क्योंकि जब इन्होंने अपने यूरोप में दो ऐसे मेजर वर्क किए थे, जैसे कि first the was the Barcelona pavilion. तो जो बार्सिलोना पवेलियन था ये इनका one of the most famous और बहुत ज़्यादा स्प्रेड होने वाला वर्क था, यहाँ से काफ़ी इनोवेटिव स्ट्रक्चर था। और इसके बाद इन्होंने एक जो और वर्क किया था that was under, ठीक है, ये that Bauhaus school of architecture. तो bauhaus school of architecture में इन, इन्होंने साथ में काम किया था walter gropius के साथ, लेकिन uh, कुछ टाइम बाद इनको वहाँ का डायरेक्टर भी बना दिया गया था। He was name as a director of Bauhaus school. ठीक है, तो एक जर्मन school था, वहाँ पर उनको डायरेक्टर बना दिया। लेकिन लेटर ऑन इन 1933 उस school को क्लोज करना पड़ा under the pressure from Nazis. तो उस टाइम वो हिटलर हिटलर वाला जो भी टाइम था, उसके नाजीज के प्रेशर में आकर उन्हें वो school लेटर ऑन वहाँ पे क्लोज करना पड़ा।
बात करते हैं इनकी फिलोसफी के बारे में, तो इनकी major philosophy as we all know that was less is more. तो इनकी मोस्ट फेमस फिलोसफी ही, uh, लेस इज मोर है। अब लेस इज मोर क्या है इसके बारे में हम आगे और बात कर लेंगे। अ, तो बेसिक फिलोसफी की अगर हम बात करें तो उन्होंने ओवरऑल जो वर्क किया था that was is less is more. लेकिन इसके साथ साथ कुछ और भी चीज़ें हैं जो हमें जाननी चाहिए इनकी फिलोसफी के बारे में, जैसे कि, अ, वेंड मीस की बिल्डिंग के बारे में, जैसे वेंडर रूही की बिल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें तो उनकी जो ब्यूटी है वो लोगों की लाइफ को डायरेक्टली अफेक्ट करती है। लोग उस बिल्डिंग से खुश हैं तो ये अपने आप में एक बिल्डिंग की एक ब्यूटी है, तो इसीलिए उन्हें कोई एक्स्ट्रा ऑर्नामेंटेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो his building was were free of ornamentation. Modern architecture के टाइम से हम पहले देखते थे बिल्डिंग्स में बहुत सारे एक्स्ट्रा ऑर्नामेंटेशन किया करते थे, बिल्डिंग्स को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सजाया करते थे। मैंने ऑलरेडी प्रीवियस अपनी history of western architecture series में बात करी है कि बिल्डिंग्स को कैसे अननेसेसरी डेकोरेट किया जाता था, वहाँ पे कोई पॉइंट नहीं होता था उस बिल्डिंग को इतना, अ, डेकोरेट करने के लिए। अल्टीमेटली हमें एक स्पेस को ही यूज़ करना है, तो हम अपना मनी, अपनी एनर्जी इतना क्यों वेस्ट करें उसके ऑर्नामेंटेशन पे, जबकि हम अपनी एक बिल्डिंग को और भी किसी तरीके से बहुत, अ, खूबसूरत बना सकते हैं, राइट। तो उनको बहुत अच्छे से दिखा सकते हैं। तो ज-, तो his building was free of ornamentation. वो सोचते थे कि जो हमारे लिए एसेंशियल एलिमेंट्स है अपने लिए, हमें उस पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए रेदर देन कि ऑर्नामेंटेशन। तो हम जनरली देखते हैं उनकी बिल्डिंग्स ना बहुत, अ, सिंपल होती थी, स्लीक होती थी, और अब देखेंगे कि बहुत ज़्यादा डेकोरेटिव बिल्डिंग्स नहीं होती थी। ओके, ठीक है। तो इनका ये ऐसा डेकोरेटिव ये ट्रीटमेंट दिया करते थे, मतलब बहुत ज़्यादा कुछ खास डेकोरेटिव ट्रीटमेंट नहीं था। तो यहाँ पे अगर उस सेंस में हम बात करें कि बिल्डिंग्स को डेकोरेट करना, तो वो वहाँ पे एब्सेंट रहता था ऑब्वियसली, और ये अदर सेंस में अपनी बिल्डिंग को डेकोरेट कर किया करते थे। मीस वर्ल्ड वॉर वन से पहले जितने भी कंटेम्प्रेरी architecture हैं उनको पसंद करते थे, लेकिन वो चाहते थे कि एक हमें एक architecture में रिफॉर्म लाना चाहिए और एक न्यू modern architect को हमें स्टेब्लिश करना चाहिए। तो ये ऐसा चाहते थे और उन्होंने अपनी बिल्डिंग से वो किया, और वो यूज़ किया करते थे जो इंडस्ट्रियल एज थे, मतलब जो उस टाइम पर जो एज था that we called industrial age, तो वहाँ से इंडस्ट्रियल एज से इंस्पिरेशन लेके जो modern मटेरियल्स हैं, ठीक है, स्टील, ग्लास, कॉन्क्रीट, उन सब चीज़ों को यूज़ करके अपने डिज़ाइन फिलोसफी को वहाँ पे अपने डिज़ाइन में लगाकर, तो वहाँ से जो एक टाइप का architecture इवॉल्व हुआ या डेवलप हुआ, वो modern architecture में हम इंक्लूड कर पाते हैं, ठीक है, वो modern architecture होता है उस टाइम पीरियड पर, क्योंकि वो ट्रेडिशनल जो फॉर्म ऑफ architecture था वहाँ पर हम उसको स्टॉप कर देते हैं, क्योंकि अननेसेसरी वही डेकोरेटिव और ये फालतू की सारी चीज़ें हम बिल्डिंग में ऐड किया करते थे, उसको वहीं पे स्टॉप करके जो हमारी जो रिक्वायरमेंट है हम उसी को फुलफिल करें using the modern material, that is modern architecture. ठीक है, तो modern architecture एक्चुअली में नाइन्टीज़ के टाइम का हम कह सकते हैं कि ये एक कॉन्सेप्ट है। और इन्होंने ट्वेंटिथ सेंचुरी में जो बहुत इन्फ्लुएंशियल architect बन चुके थे, अपनी बिल्डिंग से, अपने वर्क से काफ़ी इन्फ्लुएंस क्रिएट कर रखा था आसपास वाले एरिया में, और आसपास में क्यों कहें all over all over the world उनका एक नेम था, पॉपुलर नेम था। तो ट्वेंटी सेंचुरी में one of the most important and the famous architect Mies van der Rohe थे। फीचर्स, अगर कुछ फीचर्स की बात करें तो his mature building was made use of modern material such as industrial steel, plate glass, refined interior spaces. वही सारी बातें हैं कि इंडस्ट्रियल लेवल के जो मटेरियल्स थे, जिससे हम इंडस्ट्रियल लेवल के मटेरियल्स सच एज स्टील की बात करते हैं, हम कंक्रीट की बात करते हैं और ग्लास की बात करते हैं, तो ये इसको हम इंडस्ट्रियल मटेरियल में कहेंगे। तो उनकी buildings were made of using these material, steel, glass and concrete. तो यही modern architecture का कह सकते हैं बेस है। ये तीन material is the base of modern architecture. कहीं पर भी अगर हमें modern architecture को डिफाइन करना है तो we can simply include these right these three materials. उसके बाद इनका एक और जो फीचर था that was the unobstructed free flowing open space. तो जैसा हमने डिस्कस किया, वो एम्फेसाइज किया करते थे फ्री फ्लोइंग ओपन स्पेस को ज़्यादा एम्फेसाइज किया करते थे। तो उन्हें वो पसंद नहीं था कि बीच में हम अननेसेसरी कॉलम्स लगा देते हैं, कोई और जैसे ऑब्स्ट्रक्शंस आती हैं, तो वो चाहते थे, उनको पसंद था कि अनऑब्स्ट्रक्टेड फ्री फ्लोइंग स्पेस होते थे। तो जहाँ पर हमें रिक्वायरमेंट है फ्रेमवर्क की, हम वहीं पे फ्रेमवर्क लगाएंगे, अननेसेसरी फ्रेमवर्क नहीं लगाएंगे। तो ही use a very minimal framework system. और इसी चीज़ को बोला गया उनके रेफरेंस में that was a skin and bone architecture. तो skin and bone architecture was the, वैसे बीम्स एंड कॉलम्स वहाँ पे लगा रहे हैं, that was a skin, sorry that was a bones. और जो हम स्किन यूज़ कर रहे हैं, जो वॉल्स हैं और पार्टीशन है, that was the skin. तो जितना हमें रिक्वायर्ड है हम उतना ही यूज़ करेंगे, अननेसेसरी यूज़ करने का क्या फ़ायदा, ठीक है। जो भी हमारी ह्यूमन रिक्वायरमेंट है उसी को लेकर हम यूज़ करेंगे। और जो भी उनके स्ट्रक्चर्स थे जब हम नोटिस करते हैं तो वो बहुत सिंपल थे, रेक्टिलिनियर थे, प्लेनर फॉर्म थे और क्लीन लाइंस का यहाँ पे यूज़ किया था, प्योर यूज़ ऑफ कलर। तो ऐसे ही अगर हम नोटिस करते हैं तो काफ़ी प्योरिटी निकल के आती है उनके architecture में, काफ़ी बहुत जैसे कहते हैं ना हॉस नहीं था और कंजस्टेड नहीं था, बहुत खुला खुला और बहुत अच्छा जो हमें देखने में लगता है। तो कुछ इस टाइप से इनका architecture एम्फेसाइज था। कुछ और उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स के बारे में बात करें तो simplicity and clarity of forms as we discuss, बहुत सिंपल और क्लियर फॉर्म्स वहाँ पे थे।
Elimination of unnecessary details, यहाँ पर एक वही बात है, लेस इज मोर का यहाँ पे कॉन्सेप्ट फिर से रिवाइज हो रहा है कि जो भी अननेसेसरी डिटेल्स है जो हमें रिक्वायर्ड नहीं है, जब क्योंकि वो हमें रिक्वायर्ड नहीं है तो हम क्यों दें उस बिल्डिंग्स में। तो we can simply eliminate the unnecessary details in our buildings and the materials at 90 degree to each other. तो यहाँ पे सिंपली सी मीन है जो भी मटेरियल जो भी मतलब एलिमेंट्स है वो 90 डिग्री पर वहाँ पे जनरली वहाँ पे यूज़ किया था इन वेंडर रोही ने। Visual expression of structure, okay. तो हाँ, इनकी एक और जो अगर हम बात करें that was a truth to materials. इनका मानना था जो मटेरियल्स का प्रॉपर्टी है, जो मटेरियल का ट्रुथ है, हमें वही एक्सप्रेस करना चाहिए रेदर देन कि हमें उसको कंसील कर देना चाहिए या फिर किसी फॉर्म में उसको छुपा देना चाहिए। तो जो मटेरियल की ओरिजिनलिटी है, जो ट्रुथ है, हमें उसको वही शो करना चाहिए, हमें किसी भी चीज़ को कंसील नहीं करना चाहिए। और ऐसी चीज़ें हमें उनके बिल्डिंग्स में काफ़ी चीज़ कई बार देखने को मिलती है। जब अगर हम उनके वर्क्स के ऊपर बात करते हैं अभी, तो हमें देखने को मिलेगा उन्होंने कंसील नहीं किया, वो चाहते थे कि ट्रुथ ऑफ मटेरियल नज़र आए, जो जैसा उनकी प्रॉपर्टी है मटेरियल की हमें उसको वैसा ही शो करें, कुछ उसमें मिक्स मैच ना किया जाए। और उन्होंने इंडस्ट्रियली प्रोड्यूस मटेरियल को अडॉप्ट किया था फॉर मशीन एस्थेटिक्स। इसकी बात करेंगे, मशीन एस्थेटिक्स वाज uh, जो मशीन्स के थ्रू मटेरियल्स या फिर जो स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं उसको हम अपनी बिल्डिंग्स में यूज़ कर रहे हैं, तो दैट वाज मशीन एस्थेटिक्स। तो ऑलरेडी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो चुका था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो चुका था, तो मशीन्स का यहाँ पे अब ज़्यादा इन्फ्लुएंस आ रहा है architecture में। मशीन के बने हुए प्रोडक्ट्स ज़्यादा फाइन हैं, ज़्यादा प्रिसाइज्ड हैं, ठीक है, as compare to handmade products, as we all know, ठीक है, इट्स क्वाइट ऑब्वियस। तो मशीन एस्थेटिक को यहाँ पे यूज़ किया गया था। इनकी एक और थ्योरी है, structure is paramount, right, structure is paramount, less is more. तो यहाँ पे इनका मेजर जिस वजह से ये जाने जाते हैं, I think most of the लोग जो हम इनको पता है या जानते हैं just because of this statement, that is less is more. तो ये स्टेटमेंट अपने आप में बहुत पावरफुल है। और स्ट्रक्चर इज पैरामाउंट, यानी कि structure is the first priority, structure को ही हम प्रायोरिटी देंगे। तो इसीलिए स्ट्रक्चर को वो अपनी बिल्डिंग्स में ज़्यादा एम्फेसाइज किया करते थे। जो भी हम बीम्स या कॉलम्स हम यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो हमने बिल्डिंग्स में देखते हैं, आ, वो अपने बिल्डिंग में एम्फेसाइज किया करते थे जो फ्रेम था, rectilinear frame structures, the wide flange beam, ठीक है, तो ऐसी चीज़ों को ज़्यादा एम्फेसाइज किया करते थे वो।
जैसे कि हमने डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं, ऑर्नामेंटेशन पे वो ज़्यादा फोकस नहीं किया करते थे, स्ट्रक्चर्स पे ज़्यादा वर्क किया करते थे और लेस इज़ मोर, जितना हमें रिक्वायर्ड है हमें उतना ही, अ, बनाना चाहिए और जितना हम कम करेंगे उतना हमारे लिए ज़्यादा हो जाएगा। तो that is less is more. और यहीं से एक टर्म निकल के आता है, दैट इज़ मिनिमलिज्म। तो जितना चीज़ों को हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं वो उतना बेनिफिट रहेगा, हम कम से कम चीज़ों में भी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, हमें बहुत सारी फंक्शंस को करने के लिए बहुत बड़ा स्पेस रिक्वायरमेंट नहीं है, हम कम से कम एरियाज़ में ज़्यादा से ज़्यादा कैसे सर्व करें लोगों को, that is the, uh, real meaning of less is more and minimalism. ठीक है, तो ये, यही सारी चीज़ें, uh, वे-, मीस वैन डर रोहे, uh, ये उनके architecture में हमें देखने को मिलता है। और 1950 में उन्होंने एक शिकागो में अपना एक रिफॉर्म चलाया, दैट वाज मीनिज्म। जो भी उनके थॉट्स थे वो उन्होंने अपनी बिल्डिंग में डाले, उसी को कहा गया मीनिज्म, यानी मीस वैन डर रोहे के थॉट्स। क्योंकि ये स्टार्टिंग में शिकागो में चला और काफ़ी प्रमोट हो गया शिकागो एरिया में, तो उसी को बाद में शिकागो architecture के नाम से जाना गया। तो ये एक बात है, ठीक है, ये लेट नाइनटीन फिफ्टीज़ के अराउंड की बात है ये। सेकंड school ऑफ शिकागो, ठीक है, अ, सेकंड, अ, शिकागो school फर्स्ट अराउंड 1880s में बना हुआ था। तो 1940 में वैन डर रोहे को ये काम दिया गया कि आपको ये शिकागो में सेकंड art school बनाना है, तो उन्होंने वहाँ बनाया। और उनकी जो, अ, कह सकते हैं, अ, इंस्पिरेशन है वो उन्हीं के architecture, जैसे कि, अ, हम देखते हैं 1860, 1880 एक लेक शोर ड्राइव अपार्टमेंट्स हैं जो उन्होंने बनाई थी, तो वहाँ का जो एक इंस्पिरेशन है कुछ कुछ हमें, अ, यहाँ पर भी देखने को मिलता है। जो इलिनॉय इंस्टीट्यूट ऑफ, अ, टेक्नोलॉजी यानी कि आईआईटी शिकागो ने उनको कहा था, अ, शिकागो art school बनाने के लिए, तो वो उस आईआईटी कैंपस में इन्होंने मेजरली वर्क किया था और काफ़ी पॉपुलर स्टार्टिंग वर्क था उनका उस टाइम पर। ठीक है, तो ये हम यहाँ से जान सकते हैं उनकी फिलोसफी, जो आइडियोलॉजी है, जो हमें इस शिकागो school ऑफ architecture में भी, अ, art school में भी देखने को मिलती है। जैसे एक्सटीरियर में ग्लास पैनल और काफ़ी एक्सपोज्ड स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। स्ट्रक्चरली जो चीज़ें हैं वो उनको कंसील ना करके हमें विजुअली दिखाई जाती हैं। हमें पता है कि कहाँ पर बीम्स हैं, कहाँ पर कॉलम्स हैं, हम उसको छुपाना क्यों, it's a part of building. ठीक है, तो ये ऐसा उनका मानना था। इन्होंने फर्नीचर्स भी डिज़ाइन करें, Barcelona chairs, Brno chair and टोगन चेयर। ठीक है, तो ये he was an, uh, furniture designer भी थे ये, तो उन्होंने अपने अपने डिफरेंट चेयर्स एंड फर्नीचर्स भी डिज़ाइन करे थे।
कुछ इनके वर्क के बारे में बात करेंगे जो इम्पॉर्टेंट वर्क थे, ठीक है। अपने लाइफ लाइन में उन्होंने बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट वर्क किए, लेकिन अगर हम बात करें सिर्फ, अ, यूरोपियन एरियाज़ में, यूरोपियन कंट्रीज़ में, तो उन्होंने, अ, दो ऐसे मेजर प्रोजेक्ट थे जो उन, अ, जिनसे उन्हें बहुत फेम, फेमस या फेम कुछ भी कह लीजिए पॉपुलर हुए थे। First one was the Barcelona pavilion in 1929। तो बार्सिलोना पवेलियन 1929 में इन्होंने बनाया था, ठीक है। वो बाद में 1986 में उसको रिकंस्ट्रक्ट भी कर दिया गया था उसी के ओरिजिनल साइट पर। और इसके बाद था, अ, विला टुंगेंड, ये चेक रिपब्लिक में था। तो ये दो इनके ऐसे बहुत पॉपुलर, अ, कह सकते हैं प्रोजेक्ट्स थे जिनकी वजह से यूरोपियन कंट्रीज़ में इन-, काफ़ी पॉपुलर हो चुके थे ये। अ, ये जो विला है वो कंप्लीट हुआ था 1930 में, ये सब तो आप इसमें पढ़ ही सकते हैं। That was the Barcelona pavilion. तो बार्सिलोना एक वाज अ जर्मन पवेलियन, ठीक है। तो इसमें जो इनका प्रिंसिपल यूज़ हुआ है वो था काफ़ी simplicity, open, nothing to concealed. वही सारी जो फिलोसफी और प्रिंसिपल जो अभी तक हम डिस्कस करते आ रहे हैं, वही सारी चीज़ें हमें बार्सिलोना पवेलियन में देखने को मिलती है। जो इनकी, अ, डिज़ाइन फिलोसफी थी इस स्ट्रक्चर को लेके, यही सारी चीज़ें थी। और यहाँ पे फ्री ऑफ एक्सटर्नल ऑर्नामेंट, इन्होंने कोई एक्सटर्नल ऑर्नामेंट यहाँ पे यूज़ नहीं किया। अ, ज़्यादातर इनके लग्जीरियस मटेरियल्स यहाँ पे यूज़ किए गए थे और सेमी प्रीशियस स्टोन को यूज़ किया गया था, पॉलिश मार्बल को यूज़ किया गया था, ठीक है। तो इस टाइप के यहाँ पे यूज़ किए थे। They didn't physically limit the space, उन्होंने फिजिकली स्पेस को लिमिट नहीं किया, ठीक है। सेमी ओपन रहा, ओपन रहा, ये सारी चीज़ें थी। और इन्होंने मेनली ग्लास, स्टील और 4 टाइप ऑफ मार्बल्स का यहाँ पे यूज़ किया था अपने स्ट्रक्चर्स में। तो काफ़ी सिंपल और काफ़ी, अ, लग्जीरियस टाइप का ये हमें पूरा स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। That is Barcelona pavilion. Seagram buildings इनका सेकंड मोस्ट फेमस, अ, जो स्ट्रक्चर है वो ये है सेग्राम। इन्होंने बेसिकली यहाँ पे क्या किया था, फसाड पर वर्क किया था, ठीक है। तो इन्होंने फसाड यहाँ पर बनाया था, एक वन ऑफ दी, अ, कह सकते हैं स्काई स्क्रेपर था उस टाइम का, 160 मीटर टॉल ये स्काई स्क्रेपर था, अ, न्यूयॉर्क में, ठीक है। ये न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क सिटी। इन्होंने बेसिकली फसाड पर वर्क किया था। जो लॉबी था, ये, ये एंट्रेंस लॉबी है, ये जो इसका फसाड था ये स्टोन फसाड था, और ऊपर वाला जो फसाड था दैट वाज ग्लास फसाड, ठीक है। तो ये ग्लास फसाड और स्टोन फसाड का यहाँ पे यूज़ किया है। और जो ग्लास है वो ट्रांसपेरेंट ग्लास है और वो नॉन स्ट्रक्चरल है, क्योंकि वो एक टाइप का, अ, कर्टेन वॉल्स थी यहाँ पर। तो इसको ऐसा कोई स्ट्रक्चरल एलिमेंट की तरह यूज़ नहीं किया था। Structural element as we all know, जैसे बीम्स एंड कॉलम्स होते हैं, लेकिन फ्रंट में था तो इसके थ्रू हम देख सकते थे, जिससे क्या पता चल रहा है, इस बिल्डिंग की क्लैरिटी पता चलती है, इस बिल्डिंग का ट्रांसपेरेंसी पता चलता है। तो उनकी स्ट्रक्चर में जो अगर ट्रांसपेरेंसी दिख रही है तो हम बता सकते हैं कि उनके architecture में वो ट्रांसपेरेंसी थी। मतलब वही कंसेप्ट है कि कुछ छुपाना नहीं है, किसी चीज़ को कंसील नहीं करना है, जो बेसिक प्रॉपर्टी है मटेरियल की हमें वही शो करना है। तो it stand as one of the finest example of functionalist and aesthetic and a masterpiece of corporate modernism. तो ये जो बिल्डिंग है वो निकल कर आया था फंक्शनलिस्ट और कॉर्पोरेट मॉडर्निज्म टाइप की बिल्डिंग निकल कर आई थी, ठीक है। ये एक स्टील फ्रेम पर बनी हुई एक नॉन स्ट्रक्चरल ग्लास वॉल यहाँ पे यूज़ की गई है। नेक्स्ट एक आईबीएम बिल्डिंग शिकागो में, ये भी एक आईबीएम बिल्डिंग है। It was a 695 feet tall building, ठीक है। और 1971 में ये बिल्डिंग बनी है, शिकागो रिवर के नॉर्थ बैंक पर ये, अ, बनी थी। काफ़ी प्रोमिनेंट लोकेशन था उस टाइम पे। और यहाँ पे जो यूज़ किया है वो यूज़ किया है black ano, uh, anodised aluminium and grey tinted glass. तो ये दो मटेरियल यूज़ किया। अगेन हमें स्टील, एल्युमिनियम, ग्लास यही, अ, मटेरियल फिर से यहाँ पे देखने को मिलते हैं। वही modern architecture का एक चीज़ या कह सकते हैं बेसिक प्रिंसिपल फिलोसफी जो यहाँ पे यूज़ हो रही है। और यहाँ पे इन दोनों मटेरियल को एक साथ यूज़ किया है एक यूनिफॉर्म स्किन बनाने के लिए, ठीक है। ग्रे टिंटेड ग्लास और ब्लैक, अ, एल्युमिनियम ये एक साथ हमें एक यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्मिटी हमें देखने को मिलती है इस पूरे स्ट्रक्चर में। तो यही सारी चीज़ें यहाँ पर आईबीएम बिल्डिंग में भी देखने को मिलती है। तो ये एक one of the most important building है जो कि शिकागो के स्काई लाइन में ऐड करी गई थी, ठीक है। और इसमें कुछ और ज़्यादा बात करने के लिए चीज़ यहाँ पर ऑलरेडी है, वही सारी चीज़ें बेसिक हैं, वो चीज़ें रिपीट हो रही हैं बार बार। शिकागो फेडरल कॉम्प्लेक्स, ये एक टाइप से मतलब कॉम्प्लेक्स है थ्री बिल्डिंग्स का। तो ये फेडरल सेंट्रल प्लाजा था और इसको शिकागो फेडरल प्लाजा भी कह सकते हैं, ठीक है। ये एक तीन डिफरेंट बिल्डिंग का यूनिफिकेशन है, कह सकते हैं पूरा कॉम्प्लेक्स में तीन बिल्डिंग है, ठीक है। ये तीन बिल्डिंग्स का यहाँ पर पूरा कॉम्प्लेक्स है और तीनों बिल्डिंग है, जैसे कि एक mid rise Everett McKinley Dirksen building, ठीक है, मैकिनली डिर्कसन बिल्डिंग, और एक है हाई राइज जॉन सी क्लूजिंकी, क्लूजिंग्स की, अ, बिल्डिंग्स, ठीक है, और एक single storey post office building. तो ये तीन टाइप की बिल्डिंग हमें देखने को मिलती है, जैसे मिड राइज और हाई राइज और एक सिंगल फ्लोर की ये पोस्ट ऑफिस वाली जो बिल्डिंग है। तो ये तीन बिल्डिंग का जो एक पूरा स्ट्रक्चर है और जो कॉम्प्लेक्स है वो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है।
स्टिल यहाँ पे ग्लास और कंक्रीट का यहाँ, सॉरी ग्लास और स्टील का यहाँ पे यूज़ किया है। स्टील की आई बीम यूज़ करी है, जो मुलियंस थे और उनको कवर कर दिया था ब्लैक ग्रेफाइट पेंट से। मुलियंस बेसिकली क्या होता है, जब हम ग्लास पैनल्स को लगाते हैं तो बीच में जो स्टील का जो फ्रेम लगता है दैट इज़ मुलियंस। तो उस मुलियंस को भी ग्लास पेंट वहाँ पे ब्लैक ग्रेफाइट पेंट कर दिया, तो वो सारा ब्लैक ग्लास में ही उसमें कवर हो चुका है। तो ये एक कैरेक्टरिस्टिक्स थी vanderrohe के डिज़ाइन की, ठीक है। और भी इन्होंने और भी मटेरियल्स यहाँ पे अपने फ्रेम में ऐड करे, that was a frame shine shiny aluminium, okay, bronze tinted plate, glass paints, ये सारी चीज़ें यूज़ करी। इसके साथ कर्टेन वॉल। ओवरऑल अगर हमें देखने को मिलता है किसी भी स्ट्रक्चर में, वो तीन बेसिक चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। हमें बार बार वही चीज़ें रिपीट हो रही हैं हर स्ट्रक्चर में। First one is steel, glass और समटाइम्स एल्यूमिनियम एंड कॉन्क्रीट, ठीक है। तो यही एक बेसिक है modern architecture के तीन मटेरियल, और उसी को हम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में यूज़ कर रहे हैं। 1860, 80, 80 लेक शोर ड्राइव, तो ये वो एक अपार्टमेंट प्रोजेक्ट था, ठीक है, जो कि इन्होंने बनाया था इन अराउंड 1949 और 1951 के बीच में ये बना था। और एक और इन्होंने शिकागो का फिर 1900 एंड 1910 लेक शोर अपार्टमेंट फिर से इन्होंने बनाया था शिकागो में, ठीक है। तो ये अपार्टमेंट बेसिकली चार बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, दो हमें दिख रही हैं, दो ये पीछे हैं, तो चार बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। और अगेन यहाँ पे वही चीज़ हो रही है, ग्लास और स्टील के यहाँ पे ये यूज़ करी गई हैं। और यहाँ का एक जो बेसिक कॉन्सेप्ट है दैट वाज कि जो भी बाहर एक्सटर्नली जितना भी केओस है उसको हमें हटा के एक फ्री स्पेस हमें मिलनी चाहिए रहने के लिए। तो उन्होंने जो इंटीरियर में था उन्होंने क्रिएट किया फ्री फ्लोइंग स्पेसेस, ठीक है, और फ्लैट सरफेस को वहाँ पे क्रिएट किया। और ये एक आइडिया रिप्रेजेंट करता है, it is a represented the idea of an oasis of uncluttered clarity and calm within the chaos of city. तो सिटी के बाहर जितना भी रश है, जितना भीड़ भाड़ है, वो एक अलग है। जब हम अपने घर में आ रहे हैं, एक बिल्डिंग अपने घर में आ रहे हैं, तो हमें एक कामनेस का फील होना चाहिए, एक रिलैक्स, ठीक है। तो ये सारी फीलिंग को देने के लिए इस टाइप से अपार्टमेंट को डिज़ाइन किया था। और इन्होंने जो नेचर है उसको पेमेंट पर ओपनिंग छोड़ा था, और बाहर मतलब बेसिकली इनका नेचर का भी इनकॉर्पोरेट किया था अपनी बिल्डिंग में। और ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि जब हमने सेटलमेंट नहीं करी थी तो प्री सेटलमेंट जो इन्वायरमेंट था वो वैसा है, उसके साथ साथ हमने अपनी बिल्डिंग्स को भी यहाँ पर डिज़ाइन किया है। तो एक काइंड ऑफ ऐसा थॉट लेके ये पूरा जो अपार्टमेंट डिज़ाइन है वो किया था।
Museum of fine arts Houston, तो ये M F A H that is museum of fine arts Houston, इन्होंने इनको कमीशन किया मी, मीस वैन डर रोहे को एक मास्टर प्लान बनाने के लिए इंस्टीट्यूशन के लिए। तो इन्होंने टू एडिशनल बिल्डिंग भी बनाई थी अपने मास्टर प्लान, जैसे कलियन हॉल्स जो कि 1958 में कंप्लीट हुआ था, और एक ब्राउन पवेलियन जो कि 1974 में अ, देखने को मिला था। मीस वैन डर रोहे ने दो म्यूजियम डिज़ाइन करे हैं अभी तक दुनिया में, और उनमें से एक म्यूजियम इस कॉम्प्लेक्स में हमें देखने को मिलता है, म्यूजियम ऑफ फाइन आर्ट्स, ये उनमें से एक ही म्यूजियम देखने को मिलता है। तो ये भी वन ऑफ द काफ़ी सर कैसे इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स हैं। और अगर हम इस बिल्डिंग की बात करें तो अगेन हमें स्टील और ग्लास यही मटेरियल्स देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल अगर हम कंक्लूड करें इनके वर्क को तो हमें देखने को मिलता है इन्होंने वर्क किया है अपने clarity, less is more, minimalism, steel, glass. तो ये कुछ इनके कीवर्ड्स हैं जिससे हम इनके फिलोसफी, इनकी डिज़ाइन स्ट्रेटजी को हम समझ सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अ, इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट्स या क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए, मैं वहाँ पे उसके आंसर दे सकता हूँ। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।